मेरे प्रिये लोगों प्रभू की स्थुत्य हो आशा करताओं की भले चंगे हैं आप सभी लोग को स्मारेंड करके परमेश्वर की महीमा करता हूं इशु के नाम से आपको बदाई में जितने परिवार मिले हुएं सबको याद करता हूं परमेश्वर की स्थुत्य करता हूं इस दुनिया में हम कहीं न कहीं पर हैं पर हमारा एक ही पीता है हमें परमेश्वर के परिवार का एक हंग बनाया है, परमेश्वर के सुति हो, चाहे जिस परिस्ति में हो, प्रभू में आप आनन्दित हैं और कहिए कि परमेश्वर के सुति हो, और उसके बल के द्वारा मुझे सब कुछ करने का सामर्थ मैंने पाया ऐसा कहिए, वह सब परमेश्वर है लगातार उसकी स्तूति कीजिए जीसिस मीट सेवकाई और हमारे परिवारों को आप समर्ण करते हो प्रात्ना करते हो थैंकिए सो मच परमेश्वर की नाम की महिमा हो आज विशेश रूप से परमेश्वर की आत्माम से खहने चाता है जो मुझे प्रेरित करता हुआ है याकुब की पत्री चोथा अध्याय और पांच्वा वचन जिस आत्मा को उसने हमारे भीतर बसाया है क्या वह ऐसी लालसा करता है जिसका प्रतिफल धा हो क्या तुम समझते हो कि पवित्र शास्त्र व्यत कहता है आप बताया है कि ऐसी लालसा करता है जिसका प्रति सकते हो कि है परमेश्वर वैराग्य से भरावा परमेश्वर है जहां तू नहीं चाहता वहां मैं जाओं जो तू नहीं चाहता उसे ना खाओं जिस वस्त्र को तू नहीं चाहता उसको ना पहनूं ऐसे परमेश्वर के साथ हर दिन मिलकर बात करने का मौका मुझे मिल रहा है हमारे अंदर जो वास्क करने वाली जो क्रिया है वह मालूमें क्या है आपके बारे में आपके परिवार के बारे में आपके परिवार के बारे में आपके परिवार के बारे में वैराग्य से भरावा पर मेश्वर है चत्रु जब महानत की तरह आता है वह हमें वहां से उठा कर प्राता करने लाइक बना देता है मेश्वर के लोगों और मेश्वर की स्थूति हो अगर आप देखो तो हर एक देश में रडार रखें में अन्य देश से कुछ आ रहा है कि नहीं देखने के लिए अन्य लोग जो हैं समुद्र के मार्ग से यह आकाश आस्मा से उड़कर आपने छावनी के उस कंट्रोल रूम से जो है उसे भेज कर उसका विरोध करके उसको नाश कर देते हैं ऐसा ही होता है तुम्रे प्रीय लोगों आपका परिवार आपके बच्चे आपके चारों और मेश्वर की आत्मा घिरा हुआ है आपको सिर्फ एक ही काम करना है आत्मा आपके ऊपर बिल्कुल प्रीय है वही नहीं प्रमेश्वर के लोगों वह वैराग्य और लालसा से भरा हुआ है आमेन मेरे बच्चों के विरोध में जो कोई भी ऑजार कड़े होते हैं बिल्कुल नाकाम कर देता है वह आपके लिए बिंती करेगा आपकी सुरक्षा करेग आमेन इसलिए परमेश में सदा आंदेत रहिए किसी भी चीज को लेकर चिंता मत कीजिए आत्मा से कहिए पवीत्र आत्मा से कहिए कि है परमेश्वर तु मेरे साथ है मैं तेरे साथ हूं कार ड्राइब करते हो तो कहिए कि है परमेश्वर तु मेरे साथ है मोटर बैक चलात और आप उसे देख पाओगे परमेश्वर के सुधी हो अभी मैं आपके लिए प्रात्ना करना चाहता हूं मेरे साथ मिलकर विश्वास में आप प्रात्ना कीजिए पवित्र पिता परमेश्वर ईश्यु मसी के नाम से वेराग्य और लालसा से भरावा परमेश्वर याकुब चौथ है अध्या के पांच में वचन के अनुसार हमारे अंदर हमारे भीतर वास करने वाली आत्मा तेरे बच्चों के अंदर वास करने वाली परमेश्वर की आत्मा तेरे बच्चों के घरों में वास करता है तू यह परमेश्वर तू लालसा और इसका प्रतिफल धा है उ के साथ रहा कर सभी प्रकार की बुराईयों से बचा के लगा परमेश्वर की शांती लगातार घरों में बना रहे आशिशों से भरपूर कर हीश्य मसी के नाम से प्रात्ना करते हैं आमेन यही परमेश्वर ने मेरे मन में डाले भी बात है कि आप इसे विश्वास करते हैं, हाथ उनागर परमेश्वर के स्तूति कीजिए, अपने प्रात्ना कर लिया है न, परमेश्वर आपको जरूर आशिष्वर से भरपूर करेगा, दूसरों के साथ जरूर से शेयर करें, इन्धी भाषा बोलने वाले लोगों के लिए प्रात्न कीजिए और मेशो की चाहो तो फिर हम मिलेंगे गाड प्लेश यू प्रिया भाईयों और बहनों आशा करते हैं कि यह संदेश आपके लिए आशिश का कारण बना होगा और ऐसे संदेश को सुनकर आशिश पाने के लिए जीजस मीट्स मिनिस्ट्री नामक हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रात्नाओं और सला के लिए हमें संपर करें हमारा फोन नंबर नौ आट चार एक तो पांच तो आट तीन छे और साथ तो नौ नौ पांच चार छे तीन छे तीन एमेल gpsrobinson at hotmail.com परमेश्वर आपको आशिश दे